गुड मॉर्निंग अभी हम लोग निकल रहे हैं पोक्रा साइट सिरींग के लिए तो चलते हैं और देखते हैं पोक्रा अभी हम लोग पहुँच चुके हैं विंदवास सिरी मंदिर तो यह है विंदवास सिरी मंदिर हमने बहुत जल्दी जल्दी में दर्शन के विंदवास सिरी मंदिर के और अभी हम हमारे बस की तरफ जा रहे हैं और अगला स्पोर्ट चाहेंगे स्पॉट हम जो आये हैं वो है महंद्र केफ तो इस केफ के अंदर जाने के लिए 50 रुपी का टिकेट लेना पड़ता है तो हम अंदर जाके आपको फिल दिखाते हैं केफ के बाहर एक पार्क बना हुआ है घूमने के लिए और बच्चों के लिए भी एक पार्क है जहाँ पे बच्चे खिल सकते हैं और यह केफ देखाते हैं हम अंदर जा रहे हैं अभी हम लोग पहुँच चुके हैं एक म्यूजियम में म्यूजियम के बिल्कुल बगल में ही सेटी रिवर जॉर्ज हैं जहाँ पे एक रिवर को आर्टिफिशेली उसके पानी को उपर लाया गया है यहाँ पे और म्यूजियम पे दोनों जगे जाने के लिए यहाँ पे भी आपको टिकेट लेनी पड़ेगी और यहाँ पे आप लोग नेपाली गेट अप में तैयार भी होके फोटो भी क्लिक कर सकते हैं हम जाने है गुपतेश्वर महादेव मंदीर के अंदर जाने के लिए भी आपको टिकेट लेना पड़ेगा और इस मंदीर के अंदर एक गुफा है गुफा में पहले आपको कामधेनू गाई के दर्शन होंगे उसके अंदर से होने के बाद आपको स्वैमभू शिवलिंक के दर्शन होंगे और उसके भी नीचे आपको जाना पड़ेगा फिर आपको एक प्राकृतिक जणना देखने आए है गुपतेश्वर महादेव में और यहां पर एकदम नीचे जो देवी फॉल्स का जढ़ना है वो यहां से ओके जाता है मैं आपको वीडियो में फोटोस में नहीं दिखा सकती जो मैं आखों से देख रही हूं अतलब माइन ब्लोइंग है गुपतेश्वर महादेव क ठीक बाहर सरक के उस पार आपको जाना पड़ेगा देवी फॉल्स में यहां भी टिकट लगता है और यहां पर जाने के बाद आपको यह ज़र्णा देखने को मिलेगा जो कि गुपतेश्वर महादेव जाता है मेरे पीछे वहां से आप देख सकते है देवी फॉल्स का लेते हुए हम पहुचके पोकडा लेग के बीचो बीच मंदिर में झाल